मेरे YouTube channel बकैती विद biology में आपका स्वागत है। यह एक श्रृंखला यूपी बोर्ड परीक्षा के लिए चल रही, जिसमें महत्वपूर्ण प्रश्नों का क्या है कलेक्शन किया जा रहा है। और ये जो चैप्टर है वह है मानव कल्याण में सूक्ष्म जीव। इसके हमने इसके पहले भाग को हमने बहुत अच्छी तरीके से पढ़ लिया। अब इसके दूसरे भाग को हम लोग पढ़ते हैं और उन महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को जो यूपी बोर्ड में आने की संभावना है उसको कंफर्म करते हैं। तो जो अगला क्वेश्चन है वह है कि दो सहजीवियों यो दो सहजीवियों का नाम बताइए, यानी जो सहजीविता प्रदर्शित करते हैं। अब अगली अब बात आती है कि सहजीविता होता क्या है, तो इसको हम समझते हैं कि जब जीव जब दो जीव आपस में क्या हो, एक दूसरे को क्या कुछ चीज़ें आदान प्रदान करें और दोनों साथ साथ मिलकर अपना जीवन यापन करते हैं, तो इसको सहजीविता कहते हैं। जैसे आप क्लास में समझ सकते हैं कि आप स्कूल जाते हैं तो आप स्कूल से क्या पाते हैं, शिक्षा पाते हैं, और इसके बदले में आप स्कूल में क्या देते हैं, फीस देते हैं। तो यह दोनों एक दूसरे के पूरक होते हैं। इसी तरह से जीव यानी पौधे भी और कुछ जंतुओं जंतु भी इस तरीके का संबंध दर्शाते हैं। अगर हम बात करते हैं पौधों में, तो यहाँ दो एग्जाम्पल दिए गए हैं। पहला जो एग्जाम्पल है वो है माइकोराइजा। माइकोराइजा होता क्या है कि जो उच्च पौधे होते हैं, बड़े प्लांट होते हैं, जैसे जिम्नोस्पर्म या एंजियोस्पर्म, यानी अनावृत बीजी और आवृत बीजी जो पौधे होते हैं, उनकी जड़ों में, ध्यान से समझिएगा, पौधों की जड़ों में कुछ कवक उसमें आवास बना के रहने लगते हैं। चित्र में आप देख रहे होंगे कि कवक जड़ के अंदर कैसे कोशिकाओं के बीच में उनके फिलामेंट है। कुछ कवक उनकी जड़ों में निवास बना के रहने लगते हैं। तो इससे फायदा क्या होता है? इससे फायदा ये होता है कि पौधा फोटोसिंथेसिस करके, प्रकाश संश्लेषण करके उन कवक को भोजन प्रदान करता है। और दूसरा फायदा कवक को ये होता है कि उसको आवास मिल जाता है। तो इससे पौधे को क्या फायदा हुआ? कवक को तो फायदा हो गया। इससे पौधे को ये फायदा होता है कि उसको जो है, जो खनिज लवण हैं, मिनरल्स हैं, नाइट्रोजन है आदि जो तत्व हैं जो मिट्टी में वो एब्जॉर्ब नहीं कर पा रहा है या पानी है, उसको वह तेजी से एब्जॉर्ब करके उस पौधे को देते हैं। तो इस तरीके से दोनों को फायदा हो जाता है। तो इस गुण को सहजीविता कहते हैं और ऐसे जीवों को सहजीवी कहते हैं। तो माइकोराइजा एक उदाहरण है किसके, कवक और उच्च पौधों के बीच का। ये यूपी बोर्ड में दो बार सवाल पूछा जा चुका है। अब ये माइकोराइजा को याद हम कैसे करें? तो माइकोराइजा का याद कैसे? केवल माइक दो राजा को, केवल माइक जिसे हम बोलते हैं माइक दो राजा को, तो कैसे याद हो गया? केवल मीन्स कवक, माइकोराइजा, माइकोराइजा। तो इस ट्रिक से माइक दो राजा को, तो इस ट्रिक से आप आसानी से माइकोराइजा को याद कर लेंगे। और जो दूसरा ट्रिक है या दूसरा जो एग्जाम्पल है उसको आप लगातार जानते हैं, वो क्या होते हैं, राइजोबियम लेग्यूमिनोसेरम। राइजोबियम लेग्यूमिनोसेरम क्या होते हैं? ये एक जीवाणु होते हैं, बैक्टीरिया होते हैं। ये पाए किस में जाते हैं? लेग्यूमिनस पौधों में पाए जाते हैं। ये लेग्यूमिनस पौधे क्या होते हैं? तो ऐसे समझते हैं, वो पौधे जिनसे हम दाल का निर्माण करते हैं, जिसे आसानी से याद हो जाए, जैसे अरहर, चना, और मटर, ये रहर और ये सब चीज़ें जो होते हैं leguminous plants होते हैं। तो इन पौधों की जड़ों में छोटी-छोटी गांठें पाई जाती हैं, जिन गांठों में ये बैक्टीरिया अपना आवास बना लेते हैं। तो इससे बैक्टीरिया को भोजन मिलता है और साथ में ये बैक्टीरिया वातावरण के नाइट्रोजन को क्या करते हैं, पकड़ते हैं और वो उस नाइट्रोजन को इस पौधे को देते हैं। तो एक दूसरे को आदान प्रदान करके एक सहजीविता का संबंध बनाते हैं। तो ये क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है। अगला जो क्वेश्चन है, एसिटिक एसिड का निर्माण कैसे होता है या एसिटिक एसिड का निर्माण करने वाले उस जीव का नाम बताइए। तो यहाँ देखिएगा एसिटिक एसिड ये होता है और इसका जो बनाने वाला जीव है वो कौन सा, एसिटोबैक्टर एसिटाई। ये कौन सा जीवाणु है, एसिटोबैक्टर एसिटाई। बहुत आसान है याद करने का। एसिटिक है तो एसिड एसिटो हो गया और उसमें लगाना क्या शब्द है, बैक्टर। आप एसिटो के बाद बैक्टर शब्द लगा दें। यहाँ क्या है, एसिड है, बस उसको क्या करना है, एसिटाई कर दें। जैसे हम लोग गांव में रेडिया बुलाते हैं, ठीक है, नाम है तो उसको नाम बिगाड़ देंगे, सोनू है तो सोनुआ बुलाएंगे। तो उसी तरह एसिड को क्या कर देंगे, एसिटाई कर देंगे। तो इस तरीके से आप इसका नाम याद कर लेंगे कि एसिटिक एसिड का निर्माण किससे होता है, एसिटोबैक्टर एसिटाई से। अगला जो क्वेश्चन है, अगले क्वेश्चन पे हम जा आते हैं। अगला क्वेश्चन है b o d से क्या तात्पर्य है। ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। b o d क्या होता है या b o d किसे कहते हैं, इसको अच्छे से आप समझते हैं। b o d को जो फुल फॉर्म होता है वो है biochemical oxygen demand. Biochemical oxygen demand यानी यदि हम एक लीटर पानी लेते हैं, समझते हैं, एक लीटर हमने पानी ले लिया और उस पानी में कार्बनिक पदार्थ घुले हुए हैं, जैसे नाले का पानी आपने उठाया वो गंदा रहता है, उसमें कार्बनिक पदार्थ घुले हुए हैं। अब उसमें उन कार्बनिक पदार्थों को तोड़ा जाए, यदि उन कार्बनिक पदार्थों को सूक्ष्म जीवों की सहायता से तोड़ दिया जाए, यानी बैक्टीरिया की सहायता से, और उनको क्या अकार्बनिक पदार्थों में तोड़ दिया जाए, तो उनको तोड़ने के लिए उस बैक्टीरिया को जितनी ऑक्सीजन चाहिए होगी उसी को हम क्या कहते हैं, b o d कहते हैं। बहुत आसान परिभाषा है। किसी भी एक लीटर जल में कार्बनिक पदार्थों को तोड़ने के लिए जितने ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है उसी को हम b o d कहते हैं। अब इसको याद करने का ट्रिक क्या है, तो बहुत आसान है। यहाँ b o d को आप बायोकेमिकल मत याद कीजिएगा, बी मीन्स याद कर लेना बैक्टीरिया, ओ मीन्स याद कर लेना ऑक्सीजन, और डी मीन्स क्या कर लेना डस्ट, यानी कार्बनिक पदार्थ। बैक्टीरिया को कितनी ऑक्सीजन चाहिए उस कार्बनिक पदार्थ को, यानी उस डस्ट को, उस गंदगी को खत्म करने के लिए, वही क्या है, b o d है। बहुत आसान ट्रिक है, क्या समझिएगा, बी मीन्स यहाँ क्या हो जाएगा बैक्टीरिया, ओ मीन्स क्या हो गया ऑक्सीजन। उस बैक्टीरिया को कितना ऑक्सीजन चाहिए, किस लिए चाहिए, उस कार्बनिक पदार्थ को तोड़ने के लिए, तो उसी को हम क्या कहते हैं, b o d कहते हैं। अब ध्यान से समझिएगा, कि जो नाला होता है, नाले का पानी होता है, उसका b o d हाई होता है। क्यों उच्च होता है? क्योंकि उसमें ज़्यादा गंदगी होती है, ज़्यादा कार्बनिक पदार्थ घुले होते हैं। जबकि जो साफ पानी होता है, जो हम पीते हैं, उसका b o d बहुत कम होता है क्योंकि उसमें कार्बनिक पदार्थ नहीं होते। तो इस तरीके से आप b o d को अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। अब हम अगले क्वेश्चन पे आते हैं कि cyclosporin, cyclosporin A kya hai? Cyclosporin A kya hai? ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। Cyclosporin A kya hai? प्रतिरक्षा निरोधक। ये प्रतिरक्षा निरोधक क्या होता है? प्रतिरक्षा आप जानते हैं, इम्यून सिस्टम को कहते हैं। आपके अंदर बैक्टीरिया, जीवाणु, वायरस से जो लड़ने की जो आपके शरीर के अंदर क्षमता, उसी को हम प्रतिरोधक क्षमता कहते हैं। अब होता क्या है, यदि किसी इंसान की किडनी खराब है तो पता है वो जीवित नहीं रह पाएगा, उसको डायलिसिस कराना पड़ेगा बार बार। तो उस डायलिसिस से बचने के लिए हम क्या करेंगे, कहीं से किडनी उस ब्लड ग्रुप या उस इंसान से मिलती हुई किडनी हम लगाएंगे उसके शरीर में। लेकिन यहाँ ध्यान से समझिएगा कि जैसे वो किडनी लगाएंगे तो उसका शरीर जो बीमार है उसका शरीर ये समझेगा कि ये कोई बाहरी चीज़ आ गया और उसको नष्ट करने के लिए उसका प्रतिरक्षा तंत्र उसको नष्ट करने के लिए लग जाएगा। यानी वो जो किडनी का ऑपरेशन होगा उस किडनी को सेट नहीं होने देगा, उसको ख़राब कर देगा। तब डॉक्टर इस चीज़ से बचने के लिए क्या करते हैं, ऐसी दवाएं देते हैं जिससे उस इंसान का इम्यून सिस्टम क्या हो जाए, दब जाए, यानी उसका निरोध हो जाए। निरोध प्रतिरक्षा का क्या हो जाए, निरोध हो जाए, कम हो जाए, जिससे प्रतिरक्षा, जिससे वो ऑर्गन किडनी सेट हो जाए। और जब वो सेट हो जाएगी धीरे धीरे तो फिर बाद में वो शरीर समझ जाएगा ये उसका हिस्सा है, तो उसको नष्ट नहीं करेगा। तो cyclosporin A इसलिए दिया जाता है उस पेशेंट को कि उसकी, उसका इम्यून सिस्टम कमज़ोर रहे और जिससे वो ऑर्गन सेट हो जाए, नहीं तो उसका शरीर उस किडनी को क्या कर देगा, नष्ट करने लगेगा। ये मिलता कहाँ से है, ये क्वेश्चन समझिएगा। ये मिलता है trichoderma polysporum. ये जो हम cyclosporin A की बात कर रहे हैं, ये मिलता कहाँ से है, तो trichoderma polysporum से मिलता है। और यह आप नोट कर लीजिएगा, ये हो सकता है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के रूप में आ सके। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन की श्रृंखला इस चैप्टर की खत्म होती है। फिर आगे हम इसमें लघु और दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चनों को देखेंगे। आपको ये वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा, कमेंट करिएगा और अपने, अपने दोस्तों में इसको क्या करिएगा, शेयर करिएगा। यदि आप नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.